कि अलो फ्रेंड्स विल्कम बेग विल्कम बेग पर ऑर सेनल के बीज बालोजी आज हम इस वीडियो सेरीज में जो मॉलेकुलल पाइलोजी के टेक्निक्स है उसके बारे पढ़ने वाले हैं तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे पाइलोजी में सबसे इंपर्टन बायोटिपमिक्स है और इसका यूज बहुत ज़्यां होता है तो पीसल क्या है उसका मेकैनिजम क्या है इसके बारे में आज हम इस वीडियों में देखेंगे और इसके आगे के वीडियों में हम देखेंगे उसके डिफ्रेंट्ट ताइपस औरी ताइपस में सब जो टाइपस और कैने हों इसके पार अलग-अलग टाइप के PCR के टेकमिक के उबर अलग अलग हो आपको इस यूडिशियूरिव में मिल जाएं तो सबसे पहले हम PCR ये शब्द का और इस वर्ड का PCR मेंज क्या? Polymerase Chain Reaction Polymerase Chain Reaction तो इसके वर्ड में ही और इसके शब्दों में ही उसका चुपाएं तो हमने जो molecular biology में polymerase देखा है Polymerase means क्या? Polymerase means जो DNA का sequence है जो DNA का strand है उसको multiply और उसको बढ़ाना उसकी length को बढ़ाना उसको हम क्या तो हम क्या है Polymer Reaction तो यह polymerase enzyme क्या करता है जो DNA का strand है उस DNA का strand को क्या करता है उसकी length बढ़ाता है तो उसके बाद chain reaction है तो chain reaction है उसकी जो reaction से वो chain में होती है इसलिए उसका नाम दिया है chain reaction तो PCR यह technique है मगर PCR किसमें होता है PCR जो PCR वता है वो thermocycler instrument में उस्टूमेट्द होता है thermocycler इस्टूमेट्ट adopted thermocycler instrument हे । इसमें ये PCR होती है ये क्या है instrument तो ये इस instrument का use करके PCR technique होती है Print PCR में क्या होता है PCR में, means PCR का principle क्या है, PCR का principle यह है कि जो DNA strand है, जो short DNA strand है, जो short DNA strand हो क्या करता है, multiply करता है, जैसे कि माल लो हमारे पास one, one base pair, one kilo base pair का strand है, means हमारे पास one, one kilo base pair का strand है, means कितना one thousand base pair, okay, तो यह one thousand base pair का strand है, उसके बाद हमें O DNA नहीं मिलेगा, okay, उसके बाद हमें O DNA नहीं है हमने पाद, तो हमें तो बहुत सारे test करने के लिए, इस DNA का यूज करना है, वगार हमारे पास तो सिर्फ इतना ही है, इसलिए क्या करते हम, उसको PCR करते हैं, okay, तो PCR में क्य होता है, PCR में different cycles होते हैं, जैसे कि मान लोग first cycle, first cycle में PCR में जो यह product है, DNA, okay, तो इसका जो है, इसकी quantity कितनी होती है, double product है, two DNA हो जाता है, okay, उसके second cycle में, second cycle में क्या होता है, उसकी quantity, चाल बना हो जाता है, तो इस प्रकार, इस प्रकार PCR में क्या होता है, साइकल होके, उसका DNA क्या होता है, multiplication होता है, और उसमें, जो help करता है, वो क्या है, thermocycle instrument, तो हम इस वीडियो में क्या दिखने वाले है, PCR का mechanism और principle, तो principle समिझे आया, principle में क्या है, DNA क्या है, DNA का innovation और multiplication होना, means, छोटा DNA strand उसका amplification होना, उस प्रोसेश को हम कहिएटे, PCR और polymerase cell reaction, amplification means, क्या, कि DNA का, जो DNA है, उसका ज्यादा मात्रा में उसको amplify करा, तो हम इस वीडियो में यही देखे, तो amplification, यह PCR का main motor होता है, तो PCR में लब हमें क्या क्या लगता है, PCR जब होता है, PCR किकनी जब होती है, तो हमें क्या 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 लगता है, firstensefulrywार्मेंड क्या है हिती है? एक पर ददनी तो पहला रट्पा है हमें प्राइमार कि दूसरा रट्पा है हमें ब स्थ्य डियन प्राइमर होगा है। पॉलिमरेज। इसके बाद। थर्मोसाइकलर। तो यह सब लगता है। अब आपको बताये कि RRipllyель e की dependent साथ और DNA का transcription गौता है तब वहापे राइमर जरूऔर होता है। तो आपको पताने होगा कैसे बॉडियो देख सकते हैं जो रेकलीकिशन होता है। तब डेप्लिकेशन के टाइम पे क्या रथा है डेए नहीं इंच जाहता है। तब वहाँ पर नया ज़रूरी होता है। प्राइमर जरूरी होता है। तो वहाँ पे जो प्राइमर की लेंध हैं, लगपक हमें पताएं। वो ट्वेंटी किलो बेस्पेर तो इसमें जो कॉलिमरेज है कोलिमरेज एंजाइम जो है वो क्या करता है कि क्या हुँटा है जो इस प्राइम्नस से हो चार सटाता है यहां से क्या हो यहां přेड़िशी तो होता है यहें इस क्या हूँř्ग हो बिल्टेस्टायल आझना आपको सटाता ही होए गिंद होता है तो जहां तो इसमें पॉलीमरेश्य में वह थर्म स्टेबल स्टेबल स्टोप्रॉग में जब से निखम छोटा है can Thermo means kya temperature, Cycler means kya? उसकी Cycles, तो उसमें लजबत तीन स्टेजे से Aniline, Aniline, उसके बार, परी दावला है कि दिनेचरेशन, दुसरा वाला है Aniline, और दिसरा वाला है Aniline, Iroundation, और तो यह जो तीन स्टेजे से उसका temperature क्या है? डिफरेंट है जो पहले वाले स्टेप है उसमें इनेचरेशन होता है जो एक मैनिक तक 92 डिरी सेलिशेस में यह साइकल होती है उसके बार, सेकंड जो है Aniline, जो सेकंड स्टेप है Aniline जी Aniline की तो Aniline की स्टेप में लबग 54 तू 64 डिरी सेलिशेस तेंपरचर रहता है लबग 3 सेकंड तक रहता है लबग 3 सेकंड तक रहता है उसके बाद elongation और additions और multiplications और polymerization एक्चूली होता है तब उसका temperature लबग 72 डिरी से रहता है तो इसलिए हम उसको क्या क्या क्येते है thermocycler और PCR techniques तो इसमें thermost table हम क्या बता रहते है कि पॉलिमरेज जो लबटा है वो थर्मोस्टेबल चाहिए होता है तो लगबग 3 प्रेकर के thermostable polymerize है जो फर्स्टेट टैड पॉलिमरेज तो टैड पॉलिमरेज इसको क्यों कहते है क्योंकि यह thermos adverticals thermos adverticals जो बैक्टेरिया है thermophilic बैक्टेरिया जो है उसमें से यह पॉलिमरेज क्या होता है निकाल के इसमें यूज होता है उसके बाद जो most of the thermostable polymerize जो है वो आर्की बैक्टेरिया में है क्योंकि आर्की बैक्टेरिया जो है आर्की बैक्टेरिया क्या है thermophilic और्गनिनम है तो इसमें आर्की बैक्टेरिया में इंक्लूड होते है और एक है जो thermophilus limiters thermos limiters इसमें से भी हम polymerize में करके PCR में use कर सकते हैं तो mostly जो use होता है वो क्या बताए टैक्ट पॉलिमर टैक्ट पॉलिमर में क्या thermo aquaticus का जो polymerize है वो इसमें यूज किया रहता है तो actually जो process है वो mechanism जो है वो हम इसमें अभी देख रहने वाद है तो mechanism में जो आता है first जो state है वो क्या है denaturation okay denaturation तो denaturation शो है वो लगबग एक मिनिट तक एक मिनिट तक क्या जाता है 72 degree celsius तक temperature इंग्रिस क्या जाता है और जो बीरे हैं क्या हुआ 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 तो जो DNA, dual stem and DNA जो है वो क्या होता है? denaturation होता है उसमें जो hydrogen bond है जो hydrogen bond किसमें प्रेजन रहते है? nitrogen basis में hydrogen bond प्रेजन रहते है तो वो क्या हुआ है? denaturation means उसका क्या होता है? separation होता है तो separate उसके separation होता है Okay 5 prime, 3 prime, 3 prime, 5 prime तो यह होता है उसके बाद होता क्या है? उसके बाद यहाँ पे प्राइमर यहां पर बाइंड दता है और यहां पर भी बाइंड होता है तो यह पाइंड होने के पाद इनिस्येशन हो जलता है किसका जब हम रेप्लिकेशन देखते हैं और यहां पर इनिस्येशन होना के पाद यहां पर बाइंड की सब्सक्राइब में दोनों की प्रोसेश वतबे़ें चले चली लापते हैं , जो... यो क्रोसेस है , एनलीग की प्रोसेस है और एनलीग में , क्या आता है ? एनलीग में उसमें लगर 54 तॉ 64 डिग्री तार तेंपरज रहता है और उसमें प्राइमर और वोलीज तो यावे आटा है नाइटी टो डिघ्री सिल्स से ऐम ड़ी यह जो सेट आजा सकरय नाइटी के तो इस पdd कि यह द्री त्री थ्रेबिंड एजिर कारयो थी थिक में ट्री यह है बंहें है एद्रीक में इंग कि पर्वाइबिंड तो यहां पर हो जाता है उसके पाग कि पॉलीमर इस बैंट में ने के पाग जो धर स्टेप तर स्टेप में होता क्या है 72 degrees Celsius के temperature में elongation होता है क्या होता है elongation तो elongation होता है यहाँ पे actual यहाँ पे actual होता है first cycle first cycle में होता क्या है यहाँ पे जो hybrid error है means और यहाँ यहाँ अगर दो टीन ही पॉर्म होता है उसके बाद जब seconds है कि बखिये second cycle so second cycle में क्या होता है second cycle में यह थो हम हैँ यह जाते है कर दो कि लुड़ कर दो कि लुड़ कर दो कि यह दो ना और जो नए फॉर्म में उसमें आते हैं तो ऐसे चार दिया नहीं फॉर्म होते हैं जो फर्ष्ट है जहां से बीनेचरिस में हुआ है उसमें 50% आ जाता है ना या मगर जो अलग से नए फॉर्म होते हैं उसमें 100% क्या होता है तो यह सब प्रोसेस है PCR की और मेकनिजम दिये है PCR की कुछ advantages है और कुछ disadvantages दिये तो disadvantages में जह आते हैं वह आपे contamination होने के chances रहते हैं और जो advantages है उसमें हम बहुत छोटे DNA का हम क्या कर सकते हैं और उसका यूज करके हम पता रह सकते हैं और study कर सकते हैं तो यह हुआ है PCR के बारे में आपको यह अच्छी लगी हो लाइक परोशेट परोब और अमारे जान को सबस्क्राइब और अगला वीडियो है उसमें आपको जो PCR के जो डिफरेंट टाइप से वह में जाएं आप आप आप